स्वागत है आप सबका वीमेन बिग बैश लीग के मैच नंबर अड़तीस के अंदर। ये मुकाबला है पर्थ स्कॉचर्स बनाम हॉबर्ट हरिकेन्स के बीच में, जो खेला जाएगा वाका पर्थ के ऊपर। मैच टाइमिंग है दोपहर के तीन बज के पच्चीस मिनट। ये मुकाबला बड़ा खास इसलिए है क्योंकि ये टीम सभी आप देखें पॉइंट्स टेबल के ऊपर नंबर चार और नंबर पाँच पे है। पर्थ ने भी नौ मैच खेले हैं, हॉबर्ट ने भी नौ मैच खेले हैं। फर्क यह है पर्थ स्कॉचर्स के कुल मिला के नौ पॉइंट है, जिनका पिछला मैच हुआ था सिडनी सिक्सर्स के अगेंस्ट, वो टाई हो गया था, सुपर ओवर में भी टाई हो गया, सोचो आप। और रॉबर्ट हरिकेन्स के आठ पॉइंट है। जो इस मैच को जीतेगा वो नंबर चार की पोजीशन को अपहोल्ड करेगा। एंड अभी आप फिलहाल देखो सिडनी सिक्सर्स की भी आठ पॉइंट है, बट इनका नेट नेट बहुत ज़्यादा ख़राब है। रॉबर्ट हरिकेन्स का अच्छा है और पर्थ का भी ठीक है, तो इस वजह से दोनों टीम्स के ही चांसेस है कि एक टीम यहाँ पर आपको आगे जाती हुई दिख सकती है और एक टीम का सफ़र यहीं पे समाप्त होगा। मस्ट विन गेम है, देखते हैं इस क्लैश के अंदर होता क्या है। तो बहुत सारे पॉइंट्स यहाँ पे डिस्कस करने लायक, जैसे कि पिच किस तरह से बिहेव करती है, किसको फेवर करेगी, टैक्टिकल डेटा क्या है, स्क्वाड के अंदर कुछ चेंजेस है। जी हाँ, जो ट्रयॉन है अनअवेलेबल है, जा चुकी है नेशनल ड्यूटी के ऊपर, साउथ अफ्रीका में उनकी सीरीज इंग्लैंड के खिलाफ, उनको रिप्लेस करिए रॉसमेरी मैर, जो ICC women's T twenty world cup UAE वाले के अंदर कमाल के बॉलिंग फिगर्स रहे थे। फाइनल के अंदर भी तीन विकेट निकाला, इंडिया के अगेंस्ट भी उसने बहुत अच्छा आगाज़ किया था वर्ल्ड कप के अंदर। तो वो प्लेयर आपको खेलती हुई दिखेगी, उसका रोल क्या रहेगा इसके बारे में बात करूंगा। बहुत सारे यहाँ पे पॉइंट्स है एंड ये टूर्नामेंट का नियम है, जो टॉप पे फिनिश करेगा फाइनल, जो सेकंड आएगा वो खेलेगा with the winner of third and fourth. Telegram channel join कर लो, फायदा क्या, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। पिच रिपोर्ट देखते हैं तो वाका पे मैच है जहाँ पर सात नवंबर को मैच हुआ था Perth Scorchers versus Melbourne Renegades का। क्या हुआ था उस मुकाबले के अंदर, एक सौ आठ बना और सामने टीम एक सौ छः बना पाई थी। ये एकमात्र ऐसा वेन्यू है जहाँ पर एक सौ बीस, एक सौ आठ जैसे स्कोर डिफेंड हो जाते हैं। एक सौ सत्तर बना, चेसिंग टीम एक सौ इक्यावन का शगुन देती है। वन फोर्टी टू बना, चेसिंग टीम एक सौ चौदह बनाई। एक सौ बाईस बना, चेसिंग टीम एक सौ नौ बनाती है। तो इस साल इस डब्ल्यू बी बी एल में चार मैचेस में चारों मैचेस बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते गए हैं और चारों मैचेस के अंदर एलाना किंग का, आई मीन चार में से तीन मैच में एलाना किंग का बहुत बड़ा रोल था उस मैचेस के अंदर। पर्थ स्कॉचर्स यहाँ घर है इनका, तैंतीस में से बीस मैचेस जीती है एंड हॉबर्ट हरिकेन्स यहाँ पे पाँच में से एक मैच जीती है। प्रति ओवर यहाँ पे आठ के आसपास रन बनते हैं। और जो अंतिम मुकाबला था पर्थ और रेनेगेट्स का, सात विकेट पेस और ग्यारह विकेट वहाँ पे स्पिन का था। विकेट कॉलम क्या कह रहा है, जो पिछले चार मैचेस यहाँ पर खेले गए हैं उसके अंदर पेसर्स ने इकतीस विकेट निकाला, पहली पारी के अंदर पंद्रह, दूसरी पारी में सोलह, राइट आर्म पेसर्स के सारे के सारे इकतीस विकेट्स है। वहीं जो स्पिनर्स है छत्तीस विकेट निकाल चुके हैं, पहली पारी में पंद्रह, बट सेकंड इनिंग्स में आते और मैच को कंट्रोल करते हैं, इक्कीस विकेट्स है। ऑफ स्पिनर्स का पंद्रह, लेग स्पिनर्स का ग्यारह, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का दस विकेट है।
और ये आप पिच की फ़ोटो देख सकते हैं, जब लास्ट टाइम यहाँ पे मैच हुआ था तो पिच यहाँ पर इस तरह से दिखी थी, अच्छे सरफेस रहते हैं। एंड ये देखो आप डायमेंशन 62 63 और सामने की तरफ आपको 68 मीटर देखने को मिलेगा। बाउंड डिफरेंस देखो आप, जब अदर वेन्यूज़ के ऊपर खेलते हो ऑस्ट्रेलिया में तो आपको 8 सेंटीमीटर कम डिफरेंस, या आप कह सकते हो 8 सेंटीमीटर ज़्यादा बाउंस देखने को मिलता है वाका के ऊपर। ये देखो आप, और ये स्टेडियम है ना जो जस्ट ऑप्टस स्टेडियम के बगल में, जहाँ पे इंडिया वर्सेस उसका मैच चल रहा है ऑस्ट्रेलिया का, ये ऑप्टस स्टेडियम है। थोड़ा आप चल के आओगे, ब्रिज है और ब्रिज को क्रॉस करके सीधा स्टेडियम आ जाता है। ये स्वैन नदी है जिसके जस्ट बगल में स्टेडियम है। तो देखते हैं इस मुकाबले में क्या होगा। वेदर फोकास देख लेते हैं एक बार सबसे पहले। तो आप देखो वाका पर्थ के ऊपर वेदर फोकास क्लियर है, zero percent chances of rain. दोनों टीम्स ने आपस के अंदर 20 मैचेस खेले एंड बारह छः से आगे है पर्थ स्कॉचर्स। दो मैचेस नो रिजल्ट गए हैं। वाका के ऊपर तीन एक से आगे है जो होम टीम है Perth Scorchers. Beth Mooney open करेगी मैडी डार के साथ, ब्रुक हैलिडे वन डाउन है, Sophie Devine two down, Dean Lata फिर आएंगी, Mackay Hinkley, Cal Ellison, Alana King, Chloe Ainsworth, Amy Edgar, Ebony Hoskin आपको दिख जाएंगी। बात करते हैं हॉबर्ट हरिकेन्स की, तो विलानी आपको ओपन करती हुई दिखेंगे लीजा ली के साथ, Nicole Carey one down, two down Heather Graham, Suzie Bates, Tabitha Saville, Kathryn Bryce का बैटिंग ऑर्डर ऊपर हो सकता है क्योंकि इस गेम में रोजमेरी मेयर आ रही है। पहले ट्रोयन थी, ट्रोयन यहाँ आ जाती थी। यह टीम क्या कर सकती है, एक एक्स्ट्रा बॉलर को बाहर करके, बट यार मुश्किल है। लॉरेन स्मिथ ने अच्छी बॉलिंग कराई है, एम एस स्मिथ भी अच्छी बॉलिंग कर रही है, मॉली स्टोनो भी, इवन कैथरीन ब्राइस भी ठीक डाल रही हैं, इनको तो बाहर कर नहीं सकती। तो टीम ने ना अलग ही कुछ माहौल बना रखा है, ये एक्स्ट्रा बैटर खिलाना चाहिए उनको। इतने सारे बॉलर है देखो आप, चार तो बॉलर ये हो गए, एक ये और ये दो ये, सात बॉलिंग ऑप्शन लेके उतरती है टीम हमेशा। तो सबसे बड़ा इशू इस टीम का यही रहा है कि किस तरह से चीज़ों को बैलेंस आउट करेगी। मेरे हिसाब से लॉरेंस स्मिथ को बाहर करो, आप रुथ जॉनसन को खिलाओ जो आपके लिए बैटिंग प्रोवाइड करा के दे सकती है अच्छी खासी। अब देखते हैं कुछ डेटा, टीम पावर प्ले के अंदर कैसा बैटिंग करती है। तो ये डेटा अपडेटेड नहीं है पूरी, डेटाबेस में अपडेट नहीं हो रही है, बस आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा। पर स्कॉचर्स ने पावर प्ले के अंदर ठीक बैटिंग करी है, मैं बढ़िया भी नहीं कहूँगा ख़राब भी नहीं कहूँगा, क्योंकि बेथ मुनी के साथ कभी मैडी डार्क ओपन करती है, कभी पिपारो ओपन करती है, कभी कौन आता है, और डिवाइन ने भी ओपन किया है, तो कोई वो है ही नहीं स्टेबिलिटी पर स्कॉचर्स की बैटिंग के अंदर। एक सौ एक का स्ट्राइक रेट है इस टूर्नामेंट के अंदर। वहीं जो ओपोनेंट है इनकी हॉबर्ट हरिकेन्स, पावर प्ले में ठीक खेला, इनका भी डैनी वाइट के साथ लफड़ा हो गया था, वो भी फॉर्म में नहीं थी कई गेम्स में, लीजा ली भी कभी नहीं चली थी, बीच बीच के मैचेस में चली वो, तो इन्होंने भी इतना कोई खास प्रदर्शन नहीं दिया था इस टूर्नामेंट के अंदर पावर प्ले में। मिड फेस की बात करते हैं, हॉबर्ट हरिकेन्स कमाल की टीम रही है, मिड फेस में बहुत बढ़िया बैटिंग करती है। एंड जो दूसरी टीम है पर्थ स्कॉचर्स मिड फेस में सबसे ख़राब एवरेज है इनकी, लाइक मेलबर्न स्टार्स। अभी थोड़ी देर पहले ही मैच चल रहा था इनका मेलबर्न स्टार्स का, मैं उसी दिन वीडियो शूट कर रहा हूँ, एक दिन पहले मैच से। बहुत ख़राब बैटिंग करी थी फिर से वहाँ। डेथ फेस के अंदर पर्थ स्कॉचर्स सत्ताईस विकेट लूज करी है भाई सब डेथ ओवर के अंदर, अलग ही टीम है ये। हॉबर्ट हरिकेन्स ने सत्रह विकेट लूज किए हैं। तो जो पर्थ की बैटिंग है ना थोड़ी सी वीक है as compare to many teams. Bowling department देखते हैं भाई, पर्थ का बॉलिंग डिपार्टमेंट बहुत ही कमाल का है। पावर प्ले के अंदर देखो आप, हॉबर्ट ने निकाले हैं नौ विकेट्स, इवन पर्थ के भी इतने ही हैं, लगभग आठ विकेट है। अगर आप पिछले और मैचेस जोड़ते हैं तो और अच्छी डेटा इनकी दिखेगी। पर्थ स्कॉचर्स मिड फेस में पच्चीस, हॉबर्ट हरिकेन्स का है बाईस, एंड डेथ फेस के अंदर पर्थ स्कॉचर्स पंद्रह, हॉबर्ट हरिकेन्स उन्नीस। दोनों टीम्स की बॉलिंग डिपार्टमेंट बहुत बढ़िया है, बस बैटिंग पर्थ को अच्छी करनी पड़ेगी। बेथ मोनी अठारह मैच फोर्टी थ्री की एवरेज है, four sixty eight run against Hobart Hurricanes, बारह कैच छः स्टंपिंग, ठीक ठाक टच में लास्ट गेम में भी फोर्टी फोर किया था, आउट हो गई फिर वहाँ। वेन्यू के ऊपर इक्कीस मैच पाँच सौ इकसठ रन, नौ कैच नौ स्टंपिंग, तैंतीस की एवरेज है। कीपिंग से भी अच्छी वैल्यू यहाँ पर दे सकती है। मैडी डार का फॉर्म कंसर्न है, छः मैचेस में सेवेंटी एट रन हेड टू में, बैटिंग फर्स्ट ट्वेंटी फोर, चेस पे नौ जीरो पैंतालीस नाबाद, और इस वेन्यू के ऊपर नौ मैचेस में वन ट्वेंटी सिक्स रन है, नौ अट्ठाईस तीन, चेस पे जीरो पैंतालीस नबाद सत्रह पाँच सोलह। ब्रुक हैलिडे पिछले दो मैचेस में बहुत अच्छी दिखी है, फोर्टी सेवन किया अपने WBBL debut में और सेकंड मैच में फोर्टी वन किया लास्ट मुकाबले में। तो ये जो प्लेयर है ना बहुत ही शांत काम कंपोज्ड है, जो इनिंग्स को बिल्डअप करती हैं फिर बाद में शॉट्स मारती है। आपको ध्यान रखना है इस प्लेयर के रोल के बारे में। डिवाइन का बहुत अच्छा रोल रहा है इस टूर्नामेंट के अंदर। वैसे ओवरऑल हेड टू हेड अट्ठावन की एवरेज, सत्रह मैचेस के अंदर सिक्स थर्टी सिक्स रन है। बहुत ही तगड़ी प्लेयर, पिछले दो तीन मैचेस से बहुत अच्छे फॉर्म में चल रही है। फोर्टी एट रन एक विकेट, फोर्टी फोर रन एक विकेट, पैंतीस रन दो विकेट। लास्ट मैच तो एक तरफा हो गया था, अकेली क्या करती, ग्यारह रन जीरो विकेट था। वेन्यू के ऊपर सत्रह मैच बत्तीस के एवरेज, चार सौ सोलह रन से ग्यारह विकेट है। बैक कर सकते हो as a captain vice captain because with the bat value है, यहाँ बाउंस रहता है सरफेस में, बॉलिंग भी अच्छी कराती है ये। मक्का हैंकली का आठ मैच में एटी एट रन, लास्ट गेम में बहुत अच्छी बैटिंग करी थी इसने, स्पेशली जब सुपर ओवर में बैटिंग करने आई थी, तीन चार चौके मारे थे लगातार वहाँ पर आके। वेन्यू के ऊपर आठ मैच में फोर्टी एट रन है। डीम लदा आठ रन, ऐसा टूर्नामेंट गेम का एक ही मैच में चलिए, देखो सात बारह आठ इकतालीस सात दस एक, एक ही मैच में चलिए, हर गेम में सिंगल डिजिट स्कोर रहे हैं इनके। प्योर हिट या मिस टाइप प्लेयर और ख़राब साइनिंग रही है पर्थ स्कॉचर्स के लिए इस सीज़न। कैले लिसन का अच्छा योगदान रहा है, बहुत अच्छे चेंजेस थे लास्ट गेम के अंदर। नौ मैचेस में छब्बीस रन तीन विकेट है। वेन्यू के ऊपर चार मैच में दो विकेट बारह रन है यहाँ। तो दो तीन ओवर बॉलिंग, थोड़ी बहुत बैटिंग ट्राई करना तो आप कर सकते हैं, हर्ज नहीं है।
एलाना किंग का पंद्रह मैचेस के अंदर अठारह विकेट पचपन रन है। और इस वेन्यू के ऊपर भाई साहब क्या कमाल के प्रदर्शन आए पिछले कुछ मैचेस से, हर गेम में तीन तीन दो दो ऐसे विकेट्स निकाले जब भी यहाँ पर ये खेली है। तो आप देखें उन्नीस मैचेस में चौबीस विकेट्स हैं यहाँ, अद्भुत नंबर्स हैं। बॉलिंग सेकंड दस मैच में पंद्रह, बॉलिंग सेकंड आठ मैच में नौ विकेट है। तो as a captain vice captain back कर सकते हैं। डेथ में डाल रही हैं, नई गेंद से भी एक और डालने आ जाती है। पिछली गेम में तो पहले ही और पकड़ लिया था इन्होंने। क्लोई एंसवर्दी तीन मैचेस में सात विकेट, गोल्डन नाम है। वेन्यू के ऊपर नौ मैचेस में ग्यारह विकेट। एमी एडगर पाँच मैच में दो विकेट। लास्ट दो मैचेस से इसके पास कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है, पावर सर्ज में डालना, बीस ओवर डालना, फिर बैटिंग इसको ऊपर भेज दी थी सेकंड लास्ट मैच में नंबर चार पे, तो भी वहाँ सस्ते में आउट हो गई। अब भाई कब तेरा खून खोलेगा, ये वाला डायलॉग कौन बोले इसको जाके वहाँ पर, हेमलता ही कह सकती है, वो खुद ही उनका खुद का खून नहीं खोल रहा तो यार वो क्या डायलॉग देंगे इसको। तो वही सबसे बड़ा इशू रहा है इस टीम के अंदर। एवनी ऑस्कन का दो मैचेस में एक विकेट है, वेन्यू के ऊपर तीन में तीन विकेट, दस ओवर डाल चुकी है, गुड लेंथ पे बॉलिंग करा रही है और अच्छा इनका सीजन गया ये। ये सब प्लेयर्स कहाँ खेल रहे हैं आजकल। नई गेंद देखो, पिछले गेम में एलाना किंग ने ली थी, पहला छठवां दसवां अठारहवां, एंसवर्दी का दूसरा चौथा आठवां पंद्रहवां पावर सर्ज था, हॉस्किन का तीसरा बारहवां चौदहवां, एमी एडगर का पांचवा सोलहवां बीसवां था, सोलहवां पावर सर्ज, डिवाइन का सातवां नौवां, कैली लीसन ने बहुत अच्छी बॉलिंग कराई थी इसलिए इनको ग्यारहवां तेरहवां सत्रहवां उन्नीसवां मिला था लास्ट गेम में। बहुत अच्छे चेंजअप्स थे, उससे पहले भी छठवां तेरहवां सातवां सत्रहवां। अब चलते हैं विलानी की तरफ। बारह मैच टू नाइन्टी थ्री रन, तीस की एवरेज एटीट्यूड के अंदर, सोलह उनसठ एक सोलह चौरासी जीरो उनचालीस चौदह। वेन्यू के ऊपर बीस मैचेस में फोर्टी टू की एवरेज है, सात सौ के आसपास रन है। यहाँ पर भी बहुत ही कंसिस्टेंट प्लेयर दिखी है, स्पेशली चेस के ऊपर। इवन फॉर्म भी बहुत अच्छा है, छत्तीस लास्ट गेम में ओपन करते हुए, फिर फोर्टी फोर ओपन करते हुए, तेईस नाबाद, चौदह छब्बीस। कैरी का उन्नीस मैच वन फिफ्टी नाइन रन है और कुल मिला के उन्नीस विकेट्स हैं। बहुत बेहतर प्रदर्शन रहा इनके थ्रू भी, विद द बैट चाहे विद द बॉल हो। लास्ट गेम में तीन क्रूशल विकेट्स निकाले, डॉटिन का आउट किया था और कौन थी यार, सोफी मोलोनी का आउट किया था वहाँ। बारह मैच चौवालीस रन सात विकेट है यहाँ। बॉलिंग फर्स्ट चार में चार, बॉलिंग सेकंड पाँच में तीन विकेट। जिप करेगी बॉल यहाँ पेसर्स की, तीन से चार ओवर इनके भी लगभग यहाँ पर कंफर्म है। इधर ग्रैम पाँच मैचेस के अंदर सिक्सटी एट रन पाँच विकेट, एक्स क्रिकेटर है ये पर्थ स्कॉचर्स की, पहले उसी टीम के लिए खेला करती थी वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के लिए। तीस मैचेस में तीन सौ चौबीस रन है यहाँ, एक्सपीरियंस अच्छा है, वेन्यू को उन्नीस विकेट है। बॉलिंग इक्कीस इनिंग्स में कराई है, बॉलिंग फर्स्ट चौदह मैच में ग्यारह, बॉलिंग सेकंड सात मैच में आठ विकेट है। बहुत ख़राब टूर्नामेंट इनका भी जा रहा है, सिर्फ एक ही मैच में ढंग से चलिए इस टूर्नामेंट में, तेईस रन और तीन विकेट, वरना इतना खास प्रदर्शन नहीं आया इनके थ्रू। सूजी बेट्स ग्यारह मैचेस के अंदर कुल मिला के बाईस के एवरेज, दो सौ तेईस रन। वेन्यू के ऊपर पंद्रह मैचेस में तीन सौ एक रन है, not up to the mark performance, पंद्रह बीस रन कर रही हैं। तबता सेवली का छः मैच में तेईस, hard hitter of the ball. Kathryn Bryce का एटीट्यूड के अंदर एक मैच में एक विकेट है, बॉल सेकंड।
विद द बैट इनका रोल इस गेम में और बढ़ जाएगा ट्रोयन के ना होने की वजह से। शायद ओवर भी इनके तीन चार रहे, पिछले गेम से तीन तीन ओवर डाल रही है, इस गेम में शायद पूरे चार ओवर डाल जाए, कोई भरोसा नहीं है इनका। बात करते हैं मॉली स्टानो की, बीस मैच सत्रह विकेट से कुल मिला के, एंड बॉलिंग फर्स्ट सात मैच में नौ, बॉलिंग सेकंड ग्यारह मैचेस के अंदर सात विकेट है, तो ये सोलह विकेट होने चाहिए, इसको करेक्ट कर लेना। सात मैचेस में विकेटलेस गई है। वेन्यू के ऊपर दस मैच में दस विकेट, बॉलिंग फर्स्ट चार मैच में पाँच, बॉलिंग सेकंड पाँच में पाँच। लास्ट जो मैच हुआ था ना एटवर्ड, सोफी डिवाइन को इसने पहली बॉल पे बोल्ड किया था। लॉरेन स्मिथ इक्कीस मैच इक्कीस विकेट्स, वेन्यू के ऊपर छः मैचेस के अंदर सात विकेट है। एमी स्मिथ का छः मैचेस में एक विकेट है। हेड टू हेड के अंदर वेन्यू के ऊपर चार मैच में एक विकेट, कोई ऐसा खास प्रदर्शन आया नहीं। इकोनॉमिकल अच्छी बॉलिंग करा रही है। फिर आती है यहाँ पर Rosemary Mair, recently Halberton Shield trophy के अंदर जो होती है ना न्यूजीलैंड में, छः विकेट निकाले डोमेस्टिक मैच में। वर्ल्ड कप में तीन विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, चार विकेट, दो विकेट। बहुत अच्छी चेंजअप्स है, स्टम्प्स को अटैक करती है, पावर सर्ज में भी डालने आ सकती है इधर ग्राम के साथ। ये इधर ग्राम का रोल ही हट जाए पावर सर्ज में, भरोसा नहीं है। Ruth Johnston is a good batter, सात मैच में एक सौ नौ रन, वेन्यू के ऊपर पाँच मैच में फोर्टी सेवन रन है। नॉर्मली एज ए बैटर खेलती हैं, एक आध दो हाथ घुमाने आ सकती हैं अगर ग्यारह में आपको दिखती है तो। पिछले गेम में मॉली स्टानो पहला तेरहवा डाला, ओवर्स इसके कंफर्म नहीं है जिस तरह से टूर्नामेंट जा रहा है। कैथरीन ब्राइस का दूसरा चौदहवा अठारहवा था, लॉरेंस स्मिथ का तीसरा नौवा, कैरी का चौथा दसवां सत्रहवा, पावर से उन्नीसवां, एमी स्मिथ का पाँचवा सातवां ग्यारहवा पंद्रहवा, ट्रॉयन का छठवां लास्ट गेम में, हैदर ग्राम का आठवां बारहवां सोलहवां, पावर सर्ज बीसवां। Beth Mooney up against Rosemary Mair, सोलह इनिंग्स में तीन डिसमिसल्स, बहत्तर गेंदों में नब्बे रन से लगभग। मॉली स्टानो ने सत्रह पारियों में छह बार आउट किया, निन्यानवे गेंद में एक सौ तेईस रन देंगे। मैडी डार्क ऐसा कोई मैचअप नहीं है। Brooke Halliday versus Rosemary Mair, चौबीस बॉल अठारह रन, पाँच इनिंग्स में दो डिसमिसल्स है। डिवाइन वर्सेस मैर, पंद्रह गेंद सत्ताईस रन, दो इनिंग्स में एक डिसमिसल्स। मॉली स्टानो ने भी पंद्रह इनिंग्स के अंदर सात बार आउट किया है इसको, एंड सिक्सटी सिक्स बॉल्स के अंदर नाइन्टी सिक्स रन है। मक्का है अंकल है, एलाना किंग नहीं है, कोई मैचअप लीसन का भी नहीं है। बात करते हैं लिजा ली की, अगेंस्ट डिवाइन पुरानी बैटल रही है, उन्नीस इनिंग्स में नौ बार आउट किया है, एक सौ आठ गेंद में एक सौ चार रन देके। और जो लास्ट मैच था ना एटवर्ड, लिजा ली ने डेढ़ सौ रन बनाए थे, the biggest knock of the history in the W B B L. Villani versus Devine, sixty three ball seventy six run, चौदह में चार डिसमिसल्स है। Heather Graham versus Chloe Ainsworthy, तीन इनिंग्स में दो डिसमिसल्स, आठ बॉल में सात रन। लीजा ली के नंबर्स मैंने आपको बताया नहीं, बताए तो थे यार, एक डेढ़ सौ रन की पारी, चौदह मैचेस में साढ़े चार सौ रन, वेन्यू के ऊपर सात मैचेस में दो सौ बाईस रन, यहाँ पे एक शतक भी है इसका इस वेन्यू के ऊपर, हेड टू हेड में डेढ़ सौ है, अलग ही कैटेगरी की प्लेयर है भाई साहब ये भी Liza Lee.
कैरी का नहीं है मैचअप इधर ग्राम का तो खैर सबके साथ ही मैचअप है जिससे खेल रही हैं ये। आठ बॉल सात रन तीन पारी में दो बार आउट किया है। सूजी बेट्स का नहीं है मैचअप, ट्रोयन अनअवेलेबल है। Ruth Johnston versus Alana King, बाईस बॉल तेईस रन पाँच इनिंग्स में तीन डिसमिसल्स हैं। कॉमन कैप्टन की तरफ चलते हैं, बट उससे पहले एक और डेटा आ गई है। हॉबर्ट हरिकेन्स ने ऑफ स्पिन के सामने छः मैचों में आठ विकेट दिया है। पर्थ स्कॉचर्स बहुत ख़राब खेलती है, ऑफ स्पिन बीस विकेट दे चुकी है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स में पर्थ स्कॉचर्स ख़राब खेलती है और हॉबर्ट हरिकेन्स ने भी ख़राब खेला है। तो दोनों teams left arm orthodox spin के सामने स्ट्रगल करती हैं। Leg spin versus both the teams played well, leg spin को अच्छा खेलती है दोनों teams. Common captain Nicole Carey, Sophie Devine अलग जाना तो आपके पास ऑप्शन है इधर ग्राम का, बेथ मोनी, एलाना किंग और क्लोए एंसवर्ती को भी आप रोटेट कर सकते हैं। टीम्स बना लेते हैं फटाफट बिना देरी करे। तो आप देखें कीपिंग सेक्शन में मेरे पास ऑप्शन लीजा लीग है जिनको मैं बैक करूंगा along with the Beth Mooney. Batter section में आने से पहले इधर Graham, Nicole Carey, Sophie Devine, Amy Edgar का रोल बहुत अच्छा रहा है और लास्ट गेम में पता नहीं कैसे विकेटलेस जा रही है यार ये प्लेयर, बहुत दमखम रखती हैं। एलाना किंग, क्लोई एंसवर्दी, मॉलिस्टानो के ओवर इस गेम में बढ़ सकते हैं क्योंकि ट्रेयन नहीं है उस केस में, जो एक दो ओवर उनके होते थे वो शायद है मॉलिस्टानो और कैथरीन ब्राइस के फेवर में जा सकते हैं। रॉस मैरी मैरी एक बहुत अच्छी बॉलर, तीन से चार ओवर डालनी चाहिए, नहीं डालेगी तो I will be shocked seriously कहूँ तो, जिस फॉर्म में है भी ये फ़िलहाल। एंड बैटर सेक्शन से विलानी बहुत अच्छी ऑप्शन है, इवन ब्रूक हैलिडे को भी बैक कर सकते हैं आप, और इलेवन प्लेयर की जगह बनेगी मोस्टली। बॉलिंग में मॉलिस्टानो जनता लेके आएगी, आप उनको प्रीफर करो मॉलिस्टानो स्लैश एमी एडगर, जो आपका दिल कह रहा है, या फिर आप कैथरीन ब्राइस को भी ट्राई कर सकते हैं। तो मेरी टीम बन गई है। कैप्टनसी में फ़िलहाल मैं चले जाता हूँ। निकॉल कैरी बहुत अच्छी ऑप्शन इधर, ग्रैम डिवाइन ने तीन ऐसे नाम से जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। Even Beth Mooney keeping section से, बॉलिंग सेक्शन से एलाना किंग जो 800 पॉइंट दे चुकी है, उनके आसपास कोई नहीं है, किसी के 700 पॉइंट नहीं है, इसके 800 पॉइंट्स हो गए हैं इस टूर्नामेंट के अंदर एलाना किंग के। हर गेम में आती, स्टेप अप करती, अच्छा खासे पॉइंट देके जाती, तो आप चाहे तो वाइस कैप्टन कर सकते हैं एलाना किंग को, इवन कैप्टनसी के लिए भी बहुत अच्छी ऑप्शन है। फिलहाल मैं कैरी को कैप्टन कर रहा हूँ, जो मेरा अलग ही रिश्ता रहा है कैरी के साथ। वैसे लास्ट गेम में लॉजिकली बनता था, हमने डेटा भी देखी थी, मैं कह भी रहा था यार कर लेना, मैं ज़्यादा मस्ती के फ्लो में बह गया उस मैच के अंदर। And Devine is a good vice captain है फिर एलाना किंग। देखते रहिए Stats Guruji मिलता हूँ आपसे टेलीग्राम के ऊपर, तब तक के लिए सी सुन, जय हिंद। अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, मिलता हूँ आपसे।